राजसान के बीकनेर में रक्षामंत्री राजनाथ संग ने जनसाबा को संबोधित किया ज़रान उन्होंने कहा कि अंदर राश्ट्री जगत में भारत की प्रतिष्ठा बढ़ी है पहले में जब विदेशों में जाता था तो हमारी बातों को कोई संजीदगी से नहीं लेता थ तो पूरी दुनिया ध्यान से सुनती है कि भारत बोल रहा है रक्षामंत्री राजनाथ संग ने कहा कि दुनिया के राश्ट्रधक्ष भी कहते हैं कि 20 सदी अगर किसी की होने वाली है तो भारत की होने वाली है इसका श्रय प्रधान मंत्री मोदी को जाता है रक्षामंत्री राजनात सिंग ने कहा कि अब ये आधुनिक और नाया भारत है जो समक्ष और समर्थ है प्रधानमंद्री मोदी के कुशल नेत्रित्व में दोजार सत्ताइस तक भारत दुन्या में टॉप थ्री में होगा अंतरास्टी जगत में भारत की प्रतिष्टा बड़ी है बैनों भाई यो पहले भी मैं विदेशों में जाता था पहले मैं विदेशों में जाता था अंतरास्टी मंचों पर भी हम कुछ बात बोलते थे हमारी बातों को जिस गंभेरता पूर्बक लिया जाना शाहिए नहीं लेकिन आज भारत का कड़ इतना बढ़ा है अंतरास्टी मंचों पर किसी ही फोरम पर भारत यहीं बोलता है तो सारी दुनिया कान खोल कर सुनती है भारत बोल कि आ रहा है यहां भारत की हैसित नहीं और इतना ही नहीं भारत को बड़ी आशा और रिश्वास के नदरिये से तारी दुनिया देख रही है दुनिया के राश्टा ध्यक्ष भी कहते हैं कि पूरे विश्व में एक कीसी सदी यहीं किसी की होने वाली है तो भारत की होने वाली है बहनों भाईयो इससे बड़े देश के प्रधान मंतरिये आदरने नरंदर भोदी जी को दिया जाना शाइए जिस तरीके से उन्होंने इस देश का नित्तर्त किया है क्या हमारे एक यह कम फक्र की बात है क्या हमारा प्रधान मंतरी यह दुनिया के दूसरे देशों में जाता है तो यहां पर हमको हिंदू-मुस्लिम के आधार पर मुस्लमान बिरोदी हैं यह हैं वह हैं कहकर बदनाम करने के कोशिश की जाती है बैन भाईयों आपको जानकर खुशी होगी अरब के पाँच देशों ने अरब के पाँच देशों ने जो उनका सरवच सम्मान होता है पहली भारती किशी को दिया है हमारे भारत के प्रधान मंतरी मोधी को दिया है एक चोटी सी घटा मैं बतला हूँ यहां सेना के लोग भी बैटे होंगे पूरो सहिदिक बहुत सारे लोग होंगे हमारे नौ सेना के नवी के कुछ ऐसे जवान जो की कतर में काम कर रहे हैं और उनको किनी मामलों में वहां प्रधालत ने फासी किसे आ दे गंभीर शंकट हम लोगे सामने पैदा हो गया मैं भी बेचाइन उठा हर के बावजूर हमारे पूरो सहिदिक हम बरतमान सेवा में टैनात सहिद्कों की जितनी इज़्ट करते हैं उतना ही हम अपने पूरो सहिद्कों की भी इज़्द करते हैं बहुत असमंजस की सिती थी हमारे प्रधान मंत्री ने कतर के राष्टा ध्यक्ष को टेलीफ़न मिलाया आपको जानकर खुशी होगी और कतर के राष्टा ध्यक्ष वहां के राष्ट पती ने हमारे आठ के आठ नौ साइनिकों को माफ कर दिया वह सकुसल भारत चे ले आया अभी कुछ दिनों पहले बिसाखा पत्नम में वहां के इंटेलेक्शिल्स यहां के बहुत बुद्धिजीवी समाज के लोग थे उनको मैं संबोधित कर रहा था तो दो तीन लोग जो कतर से छूट कर आये थे यहने फांसी की सजा हो गई थी वो लोग ही मुझे मेरे यह है भा धड़ा धड़ रूस की तरफ से भी मिसाइल चल नहीं है गोले चलाए जा रहे और साथी साथ यूकरेन की तरफ से भी मिसाइल बम गोले तो जो कुछ भी हो सकती है तब चलाए जा रहे जब यह युद्ध सुरू हुआ था तो यहां पर हमारे यहां भारत के रहने वाले ब बाच्चों को युक्रेन से निकाल कर आप भारत ले आई है। संकट की स्थिती थी। चुनावती पूर्ण स्थिती थी। बैन भायों हमारे प्रधान मंतरी ने च्छाणवर की देर नहीं लगाई। उन्होंने रूस के राष्ट्रपती मिश्टर पूतिन को टेलीफ़न मिला है। युक्रेन के राष्ट्रपती मिश्टर जेलिस्की तो टेलीफ़न मिला है। और साथी अमेरिका के राष्ट्रपती मिश्टर बाइडन को टेलीफ़न मिला है। और आपको जानकर खुची होगी साड़े चार घंटे के लिए युद्र रुक गया और साड़े बाइस हमारे जवान भारत आ रहे हैं यह है भारत की हैश हमारे सेना के दोवान भी अपनी शहादत देते हैं अपना सब कुछ ने उशावर करते हैं इसलिए न कि भारत माता का मस्तक सारी दुनिया में हुजा है और किसलिए करते हैं भारत माता की आन बान शान पर कभी आँच नहीं दुनिया के पांच देशों की कतार में आकर रहा हूं और आज मैं कहकर जा रहा हूं मैं ही नहीं कह रहा हूं दुनिया की फाइनिंशियल फॉर्म क्योंकि आर्थिक मामलों की समय समय पर समिक्षा करती रहती है रिपोर्ड देटी रहती है उन फाइनिंशियल फॉर्म ने कहा ह है अब वह दिन जूर नहीं है कि 2027 प्रारंब होते होते ही भारत दुनिया की टाप थ्री कंट्रीज में आकर खड़ा हो जाएगा मेरे बैटर